अगले कॉल से हम बाचीत करते हैं बिहार से अगले कॉल साथ जोड़ गए है राकिश जी ने हमें कॉल किया है जी बताएं क्या समस्या है आपके साथ उम्र कितनी है आपकी उम्र होगा 30 साल 30 वार्ष 33 साल के उम्र है पेट की समस्या है उन्हें ब्लड भी आता है पांचे साल से है वह दिकी बहुत होती है पांचे साल ब्लड आने की तकलीफ की दर्द की समस्या बहुत होती है पांच साल तुम्हें तो आदमी मायूस हो जाता है बुढ़ा हो जाता है और एक नुश्टा मैं आपको बता रहा हूँ आप लिख ले देखिए एक चीज आती है लाजवन्ती सब जानते है बड़ी मशूर चीज है लिख लिख लिए लाजवन्ती के बीज आते है बहुत बारिक बारिक अगर इसे पानी में डालो तो पानी जम जाता है समझ दीजे आप कैसी चीज है लाजवन्ती के बीज लाजवन्ती कहते हैं इसे लाजवन्ती और एक चीज़ आती है रसवन्ती ये एक गम टाइप की चीज़ है लाजवन्ती, रसवन्ती, कत्था कत्था है जो पनवाडी पान पे लगाता है ये सूखावा कत्था मिलता है 100-100 ग्राम सबले लाजवन्ती, रसवन्ती, कत्था और गौन मौरिंगा सफेद लिखना आप लाल वाला मतले ना गौन मौरिंगा सफेद हता आता है इस वसो ग्राम लेकर पाउडर बना लें और इसकी गोलियां बना लें चना या मतर के बराबर या उससे कुछ बड़ी और एक सुबा एक शाम खाया करें पानी से बगार चर्बी के दूस से या जूस से भी ले सकते हैं अगर आप रही सादमी है और ये मेटेरियर खतम होने से पहले आपकी बीमारी का ठीक होना मुमकिन है कौर दर्शक हमारे साथ कोटा राजस्तान से जुड़ गए है हमारे साथ है गौतम जी क्या सवाल करना चाहते हैं क्या पता करना चाहते हैं इसके बारे में आप पैदा होता है और उसको एक प्रोसेस के तहर सिर्का बनाते हैं जैसे यहां गन्य का अंगूर का सेप का सिर्का बनाते हैं ऐसे यह एक फल है जिसका सिर्का बनाते हैं लेकिन यह पेट की खराबी के लिए पेट के इंफेक्शन के लिए आतों के इंफेक्शन के लिए लीवर के लिए लीवर इस्तिमाल करते हैं दिन में एक या दो बार ले सकते हैं पानी से पानी में मिलाकर बहुत तेज होता है तो दो तीन चमच एक गिलास पानी में डाल कर अगर इस्तिमाल किया जा तो डायवटीज भी इस्तिर रहती है और कॉलिस्टॉल का दुश्मन है और प्लेट प्रेशर को हार्ट ब्लॉक इज इसकी वज़े से हमें बाइपास सर्जरी ऑप्रेशन कराना पड़ता है अगर पांच से महीने ले लिए जाए तो इससे निजात मिल सकती है इसके साथ एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ी हुई है रामा जी ने हमें कॉल किया है मुरादाबाद से उनसे बातचीत करते हैं रामा जी बताएं क्या सवाल करना चाहती है आप मैं यह पूछना है कि मुझे दॉक्टर ने गठिया बताई है जी और मेरे तो है आप पैरों में हाथ और में की उंगलियों में सूजन आ जाती है गठिया है यह हमेशा के लिए रहेगी ठीक नहीं होगी उम्र कितनी है रमा जी आपकी मेरे 64 है और यह जो समस्या जी और दूसरा यह है कि मुझे थोड़ा बिलट पेशर भी रहता है ठायरेट जी है अच्छा यह जो जोडों का बता रहें गठिया यह कब से है आपके साथ परिशानी इसको आठ महीने हो गया है कैस्टिंग में अनों ने आप गठिया बताईए जी जी छोटी वाले जोडों की गठिया आए आपको चीक है अच्छा देखिए आपको तो बहुत ताजी ताजी गठिया है मतलब एक साल भी नहीं हुआ है जो अगर प्रोग्राम देखती हैं तो पाँच-पाँच दजदस साल पराने लोग भी अच्छे हो जाते हैं अगर वो अच्छी तरह इलाज करें देखिए गठिया जो है और थायराट का भी इलाज है वो भी ठीक हो सकता है एक एक करके कर लें जो आप बेहतर समझें एक निसका बताता हूं वो आप खुद बनाएं देखिए अलसी ले ले लिजे पाँच-छेसो ग्राम और उसको पौडर बना लिजे हलका सा भून के अलसी और एक चमच अलसी रोज सुबा और शाम खाया करें और सो दो सो ग्राम आप ले लिजे गौन्सिया एक गौन्द आता है जिसे गौन्सिया या काला गौन्द कहते हैं ये अलक से पाडर बना के रख लिजे जब भी ये अलसी खाएं तो इसमें एक या दो चुटकी गौन्सिया मिला लें होती कड़वा, इंतहाई कड़वा होता है, बड़ा साथ अच्छा नहीं होता उसका, लेकिन फाइदे में मैंने ऐसी अपनी जिन्दगी में के अनुभाव में कोई दवा नहीं देखी, जो गठिया को भी आप से दूर कर देता है, ये गठिया का इलाज है, समझते हैं आप अलसी पीज के अलग रखें, हलका सा फून के, एक चम्मच लें, उसमें एक या दो चुटकी गौनसिया मिलाके दिन में दो बार खा सकते हैं, खाने के पश्चात, बगए चर्बी के दूर से या पानी से लिया करें, आपको फाइदा होना मुम्किन है, और इस वक्त एक और वह है उसकी बादी वाली, मेरे नीचे उन्हें रेटरिंग करते हैं, घुदा भार में अलीड लिया दिया है, आपको फाइदा है, जी तो कोई युनानी दवा इनके लिए या जिस तरह की परेशानी है, बहुत ही परेशानी वाली परेशानी है, बिमारी है ये? अगरे दवा भी है और घरे नुसके भी है, ये ठीक हो सकता है, बस आप इतना खया लगए कि खाना जितना आपको लगता है, उससे आदा खाना खाया करें, और जो भी खाना खाएं, वो हजम जो आप आसानी से कर सकते हैं, वो खाएं, ठीक है? और दवा के नाम पर कैफसूल पी केर, पी फॉर पटना, कैफसूल पी केर, सुबा शाम, खाने के बाद या पहले भी ले सकते हैं, पानी के साथ लें, और एक घरे ले नुसका है, वो मैं आपको बतायता हूँ, मेथी पांच सो ग्राम, मेथी का दाना, और इसको पाउडर बना लें, ज्यादा बारीक ना करें, तोड़ा मोटा मोटा सा रहा है, सूजी होती है, ऐसा तो बहुत अच्छा, मेथी दाना को पाउडर बनाएं, और एक रसायन आता है, जैतून का रसायन, जैतून का नमक भी कहते हैं इससे आसान लेंगवेज में और इंग्लिश में इसको कहते हैं अस्टेक जैतून ये देखने में नमक होता है लेकिन खाने में नमकीन नहीं होता है ये 100 ग्राम या 250 ग्राम इसे मिला कर पाॉडर बनाएं और आधे से एक चमद दिन में दो वार क्लार खा सकते हैं वापते एक और कॉलर है मीना जी ने हमें कॉल किया है राजधानी दिल्ली से मीना जी क्या सवाल करना चाहती हैं आप नमशकर जी आदार मीना जी कैसी है ठीक है मेरे मदर है 55 years की तो उनकी एक कमर से गुती नश चाहती जो पैर तर जाती बहुत दर्द करती है उनके प्रिक है और उनको फिर में बद वो गिर गएके चोट लगी थी, तो डॉक्टर नो इता है, उनके फिर में खुण जम गया है, तो किस टेम वो ब्योश्व हो जाती है, जे, ओमर कितनी है उनके, 65, जे, एक तांग की बड़ी प्रॉल्म है, उनके एक तांग कमर से होती ही, नीचे पैर बहुत दुख्टी है, कापनी लाज कराया, पर कहीं कोई अराम नी आया, तुसरा वीपी की भी है, और सिर में कहते हैं, जिर गे इंठेक बारी, तो खुन जमा हुआ है, तो वो भ्योश्वी हो जाती हैं, कई बार, फिर थोड़ी बार उनको पानी बारी डालते हैं, वीपी की तरफ कोई दर्द होता है, नर्व में, तो इसे साइटिका कहते हैं, अमारी कमर की डिस में, वो रग दब जाती है, जो खुन सप्लाई करने के लिए, टांगों की तरफ जाती है, मौटी नर्व होती है, इतनी मौटी, मेरी उंगली की बराबर, तो वो दब जाती है, तो इसके लिए एक तो घर में वेस्टन टॉयलेट होना चाहिए, जो अपनी जरुरत वो उस पर बूरी करें, नहीं है तो लगवा लिजे, तो बहुत जरूरी है, ये उनके लिए, दूसरा कैपसुल टी केर, टी फोर टाइगर, आप उन्हें दिया करें सुबा शाम, और अगर ज ये जो ब्लेट पेशर और ये खून का जमना, ये चर्बी का जमना, ये चर्बी का होना, ये हार्ट ब्लॉकिश होना, ये सब के लिए बहुत अच्छा एक नस्खा है, जैतून का सिर्का, जैतून का सिर्का जो है ये लिक्विट है, और इसे तीन चम्मच रोजाना पानी म मिला कर आप उन्हें पिला दिया करिए आपकी सारी समस्यां का निदान मुम्किन है एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गई है फरीदाबाद से विद्या जी ने हमें कॉल किया है विद्या जी आप बताएं किस तरह की परिशानी है या बिमारी है जिससे आप जूज रही है आ नमस्के जी नमस्के जी नमस्के जी खादा बंद blending विद्या जी कैसी है जी खीक हो व्यजी मैने दो बारी दवाई मघ भाई है आप से आहर ती材 जी हमेरे को फर्क तो है पर है है न मेरे को हातों मेरेוס परों पर में आप आलड़ जी होजाती आ जी छीकी थीक बोलिये पूरी बात बोलिये हाँ जी पूरी दवई मैंने खा लिये फर्क है ठीक है अच्छा देखिए आगे दवई आगे लूँ या फर्क कितना है ये बता दीजे फर्क बहुत है 80 परसेंट तो है अच्छा देखिए तबाई और एक दो महीने खाईए आप और एक चुटकी जो खाने वाला सोडा है रोजाना एक चुटकी में इतना आए पानी में मिला कर आप पी लिया करिए तो कोई ऐलर्जी बगरा भी होगी तो उसका भी ठीक होना मुमकिन है आपको बहुत मुबारक बहुत जल्दी भगवान ने आपको फाइदा दिया और मुझे बहुत अच्छा रगा कि आपने हमें फीड़बेक दिया बहुत शुक्रिया आप से बात करके बहुत अच्छा रगा और सीमा रानी जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गई है कॉल किया है इन्होंने हर्याना से सीमा जी सवाल कर सकती है नमस्कार डॉक्टर साब आदा सीमा जी बताईए सर मैंने अपने हस्बेंट के बारे में पूछना है जी उनकी नोमर 56 साल है और उनको ना हार्ट की प्रोग्लम है उनकी ना हार्ट पंपिंग का कम काम करती है हार्ट कम काम करता है जी ब्लोकिज तो नहीं बताए डॉक्टर ने अंजी हार्ट ब्लोकिज तो नहीं बताए है कहीं चरवी जाड ब्लोक इज नहीं एक नस ब्लोक बताई थी बाकि उनको ना तो स्टंड पढ़ सकता है डोक्टर कहते है ना बाइपास सर्जरी हो सकती है ठीक है देगे मैं तो कहता हूँ सब कुसे कहता हूँ कि बाइपास सर्जरी मत कराई है स्टंड की भी जरूरत नहीं है जब चर्बी हमारे दिल की रगों में भर जाती है तो स्टन डालते हैं या बाई पास सरजरी करते हैं एक ऐसा निसका जो इतना काम्याब है कि जिसने भी इस्तेमाल किया उसको फाइदा होता है मैं अपनी पूरी जिन्दगी में ऐसा अच्छा निसका शेयर करता जा रहा हूँ आपको भी फाइदा हो तो आप भी शेयर करते जाएए मेरे इतने वीवर्स से जब फाइदा होता है तो हजारों लोगों में शेयर करते हैं लीबू का रस एक लीटर निकालें अपने हाथ से बना के दें अपने पती को बहुत खुश होगा पती भी और भगवान भी एक लीटर लीटर लहसन का रस एक लीटर अद्रक का रस और एक लीटर जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का ही डालें उसमें इसको मिक्स कर दें ये पांच महीने की दवा है आपके पती की और इन पांच महीने में उनकी नर्व जो ब्लॉक है वो पहले महीने से खुलने लगेगी पांच महीने होते होते उनका रोग मुक्त होना मुम दूर कर देगे